यह उस्ट कैसे आप लोग उमीद करता हूं अप लोग बढ़िया होंगे और नीट 2024 की प्रेपरेशन काफी अच्छे से कर रहे हैं तो बच्छे हमारी प्रेपरेशन बहुत अच्छे से चल रही है हमारी पुरी NCRT कंप्लीट हो गई सब कुछ अच्छे से चल रहा है ना बट हम कैसे अपनी performance को check करें, हमारी performance कितनी चल रही है, इसके लिए आपने test series लगाई होगी, जिनने test series लगाई हैं बहुत अच्छी बात है, और जो test series नहीं लगावा रहे हैं, किसी भी कारण से, तो वो test series को order कर रहे हैं, आज मैं एक simple सी video बनाने जा रहा हूं, किसके ओपर ये ह ये नीट के लिए एक ranker test series PW ने बनाई हुई है, इसमें क्या है बच्छे, तो देखो इसमें क्या क्या चीज है, सबसे पहले एक बुकलेट आजाती है, इस बुकलेट में आपको क्या मिलेगा, इस बुकलेट में आपको answer sheets मिलेंगी, मतलब ये तो custom paper है न, ये देखो एक त sheets भी बोलते हैं, और साथ में, as it is NEET का exam का paper जो है, आपको ऐसा ही मिलेगा, तो वैसे ही आपको कुछ question papers मिलेगा, ठीक है, तो एक तो question paper हो गया है, ठीक है, ये हमने लगाने, ये OMR sheets हो भी, ठीक है, तो ये बुकलेट में क्या है, तो इस बुकलेट में आपको answers मिलेंगे, explanations मिलेंगे, in questions के, समझ में आरा है, question paper कितने हैं, देखो बच्चे, total आपके 14 questions के, total आपके 14 set का ये paper है, जिसमें 14 question papers है, जो पहले 4 question paper है, वो half off करके आएंगे, मतलब पहला जो है half 11th, फिर half उसके आगे बाला 11th, फिर जो 3rd वाला होगा, उसमें half 12th होगा, और next जो 4th होगा, उसमें half 12th होगा, और उसके बाद जो बाकी 10 question paper है, वो full syllabus के होगा, मतलब पूरा neat का feel आपको मिलेगा, same ऐसा ही, तो ये सारे आपको feel मिलेगा, और OMR sheets कितनी है, तो OMR sheets भी आपको 14 OMR sheets मिलेगी, explanation भी है, अब ये चीज़ आप order करो, घर में feel लो इस चीज़ का, पूरा timer set कर बिल्कुल जैसे NEET का exam दे रहे हूँ, उसी तरह से, और इसको न मैंने student के लिए ये चीज़ बनाई हुई है, मैंने 14 का पूरा planner एक बनाया हुआ है, ये planner आप खुर भी बना सकते हो, ठीक है, ये planner है, अब मैं इसका screenshot या ये सब कुछ share इसलिए नहीं करूँगा आपके करीवन कोई, मान के चलो, आप 16 अपरेल तक जारी है, 16 अपरेल तक इस तरह से मैंने मैनेज किया हुआ है, इसके बाद में और भी कुछ test series इंक्लूट किया है, तो आप ऐसी एक planner बनाओ, इस test series को order करो, और अपनी जो performance है, उसको बिल्कुल peak पे लेके जाओ, ताकि जितनी गलतिया है, मैं आवमेशन students को कहता हूँ, जितनी भी questions में गलतिया है, वो अपने table पे हो जाए, कही नीट के exam के दिन वहाँ और मार भरते वे गलती कर दें, या कुछ और करते वे गलती ना करें, तो अपनी तैयरी अच्छे से करो, और यह अगर आपको फाइजमन लगती ह है, तो इसको order करो, टेस्ट दो, नीट में इस बर selection लेके दिखाओ, थैंक्यू सो मज,